Good afternoon everyone, आप सभी का फिर से स्वागत है कंपटीशन Community में। मैं हूं अभिषेक गौरा और हम डील कर रहे हैं current affairs. कल हमने डील किया था नेशनल और इंटरनेशनल current affairs को सब्जेक्टिव वे में। आज हम उस पर बेस करके क्या लेकर के आए हैं आप लोगों के लिए एमसीक्यूज। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन हो जाएगा, which country became the hundredth member of International Solar Alliance? हमने कल ही देखा था क्या इंटरनेशनल सोलर अलायंस का सौवां मेंबर बन गया है। कौन सी कंट्री है वो, कौन सा देश अंतरराष्ट्रीय सौर गठबंधन का सौवां सदस्य बन गया है, सदस्य देश बन गया है? Papua New Guinea, Paraguay, Peru या फिर New Zealand. Papua New Guinea, Paraguay, Peru या फिर न्यूजीलैंड। आप सभी से अनुरोध रहेगा हमारे कमेंट सेक्शन को यूज करेंगे या फिर आप अपने कॉपी पेन लेकर के बैठेंगे ताकि आप अपना स्व मूल्यांकन कर सकें, कितने क्वेश्चंस आपसे बन रहे हैं, कितने नहीं बन रहे हैं, जो नहीं बन रहे हैं वो क्यों नहीं बन रहे हैं। ठीक है, तो यहां पर आप लोगों के लिए आंसर हो जाएगा option number B, Paraguay. Paraguay बन गया है क्या अंतरराष्ट्रीय सौर गठबंधन का सौवां देश। When was International Solar Alliance formed? अंतरराष्ट्रीय सौर गठबंधन का गठन कब किया गया था? ये सवाल आप लोगों से पूछा जा रहा है। Option A 2015, option B 2016, option C 2017 या फिर ऑप्शन डी 2018। 15, 16, 17, 18। इंटरनेशनल सोलर अलायंस को कब गठन किया गया था? 15, 16, 17 या फिर 18। तो यहां पर आप लोगों के लिए आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, 2015 में गठन किया गया था किसका? सौर गठबंधन का। और 2015 में कब? 30 नवंबर, थर्टीएथ नवंबर 2015 में इसका क्या किया गया था? गठन किया गया था। आगे चलते हैं। Where is the headquarter of International Solar Alliance situated? अंतरराष्ट्रीय सौर गठबंधन का मुख्यालय कहां पर है? Option A Geneva, option B New York, option C Delhi या फिर ऑप्शन डी गुरुग्राम। कहां पर है आपके अंतरराष्ट्रीय सौर गठबंधन का क्या मुख्यालय? जिनेवा, न्यूयॉर्क, दिल्ली या फिर गुरुग्राम। जिनेवा, न्यूयॉर्क, दिल्ली, गुरुग्राम। तो यहां पर आप लोगों के लिए ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा आप लोगों का आंसर। अंतरराष्ट्रीय सौर गठबंधन का जो मुख्यालय है वो कहां पर है? गुरुग्राम, छत्तीसगढ़ में है, गुरुग्राम भारत में है। ठीक है, चलिए, on which date the Telecommunications Act 2023 came to force? Very important.
कल हमने देखा है जो आपका दूर संचार अधिनियम 2003 है या फिर टेलीकॉम अधिनियम 2023 है, इसे लागू कर दिया गया है। इसके कुछ प्रावधानों के साथ में इसे क्या कर दिया गया है, लागू कर दिया गया है, जिसमें आपके कुछ ऐसी परिस्थितियां बनेंगी जिसमें पूरा का पूरा दूर संचार का माध्यम सरकार अपने हाथ में ले सकती है, आपके पर्सनल मैसेजेस पढ़ सकती है, आपके मैसेजेस जो भेजे हुए हैं उन्हें उनकी निर्धारित जगह पर पहुंचने से रोका जा सकता है। ये सभी है किसके अंदर में, दूर संचार अधिनियम 2023 में। और इसे 2000 कब लागू किया गया है ये आप लोगों का सवाल है। ऑप्शन नंबर ए है 22 जून 2023, 26 जून 2023, 22 जून 2024 या फिर 24 जून 2024 को इसे लागू किया गया है। कब इसे लागू किया गया है ये आप लोगों से पूछा जा रहा है। 22 जून 2023, 26 जून 2023, 22 जून 2024 या फिर 24 जून 2024। तो यहां पर थोड़ी सी त्रुटि है, ये 24 की जगह आपका हो जाएगा 26 जून और यही आपका आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी 26 जून 2024 को अपने कुछ धाराओं के साथ में जो टेलीकम्युनिकेशंस एक्ट है 2023 का, उसे क्या कर दिया गया है, लागू कर दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, who amongst the following person has been appointed as foreign secretary to government of India recently. निम्नलिखित में से किस व्यक्ति को हाल ही में भारत सरकार के विदेश सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है? श्रीजा अकुला, अदिति स्वामी, विक्रम मिस्त्री या फिर नन ऑफ द अबव, इनमें से कोई नहीं। श्रीजा अकुला, अदिति स्वामी, विक्रम मिस्त्री या फिर इनमें से कोई नहीं, none of the above. Bharat सरकार का विदेश सचिव नियुक्त किया गया है, foreign secretary to government of India. Sreeja Akul, Sreeja Akula, Aditi Swami, Vikram Mistry. <clears throat> तो यहां से आप लोगों के लिए ऑप्शन नंबर सी हो जाएंगे आंसर, यानी कि विक्रम मिस्त्री को वर्तमान में क्या बनाया गया है आपका, भारत में विदेश सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। ऑप्शन नंबर 6, श्रीजा अकुला कंटेंडर्स सिंगल श्रेणी में स्वर्ण पदक जीतने वाली भारत की पहली खिलाड़ी बन गई हैं। वह किस खेल से संबंधित है? बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
आगामी एक सालों तक आपके किसी न किसी एग्जाम में ये आप लोगों को देखने को मिलता रहेगा। Sreeja Akula became the first player of India to win a gold medal at contenders single category. To which sports does she belong? Archery, pickle ball, chess या फिर टेबल टेनिस? तीरंदाजी, पिकल बॉल, शतरंज या फिर टेबल टेनिस। श्रीजा अकुला। तो ये हैं आपकी टेबल टेनिस से संबंधित प्लेयर। ये टेबल टेनिस के वर्ल्ड टेबल टेनिस कंपटीशन में इन्होंने कंटेंडर्स सिंगल कैटेगरी में गोल्ड मेडल हासिल किया है और ये भारत की पहली ऐसी प्लेयर बन गई हैं जिन्होंने इस श्रेणी में टेबल टेनिस में क्या जीत लिया है, गोल्ड मेडल जीत लिया है। आगे चलते हैं। Where was the world table tennis tournament recently organise? मतलब हाल ही में विश्व टेबल टेनिस टूर्नामेंट कहां आयोजित कराई गई थी? Option A Bengaluru Karnataka, option B Cuttack Odisha, option C Lagos Nigeria या फिर option D Lima Peru. Bengaluru, Cuttack, Lagos या फिर लीमा। तो जो आपका वर्ल्ड टेबल टेनिस टूर्नामेंट है, वर्ल्ड टेबल टेनिस टूर्नामेंट, इसे हाल ही में लागोस नाइजीरिया में क्या किया गया है, आयोजित कराया गया है, जहां हमारे देश की अकुला, श्रीजा अकुला ने क्या किया है, कंटेंडर्स सिंगल कैटेगरी में गोल्ड मेडल जीत करके पहली भारतीय बन गई हैं ये। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। Which Indian city has been declared as UNESCO city of literature? Very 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 important. जितना भी इसमें आपको वीवीआईपी मार्क इसमें डालना है उतना आप डाल सकते हैं। किस भारतीय शहर को यूनेस्को साहित्य शहर घोषित किया गया है? यूनेस्को साहित्यिक शहर घोषित किया गया है। कोझिकोड, खड़गपुर, बेलगांव या फिर श्रीनगर। कोझिकोड, खारंगढ़, कोझिकोड, खड़गपुर, बेलगांव या फिर Srinagar. UNESCO city of literature, Kozhikode, Kharagpur, Belgaum या फिर श्रीनगर। तो यहां से आप लोगों के लिए ऑप्शन नंबर ए कोझिकोड को क्या किया गया है, सिटी ऑफ लिटरेचर घोषित किया गया है, क्योंकि ये कोझिकोड क्या है, विश्व की प्राचीनतम भाषाओं में से एक मलयालम का क्या है? जन्म स्थान है। यह मलयालम जो भाषा है उसने क्या किया है? कोझिकोड में ही जन्म लिया है। ठीक है, इसके बाद में which Indian city has been identified as world craft city by World Craft Council? विश्व शिल्प परिषद द्वारा किस भारतीय शहर को विश्व शिल्प शहर के रूप में पहचाना गया है? ऑप्शन ए, अच्छा ऑप्शन से पहले आपके पास में पॉइंट्स हैं। पहला मैसूर, दूसरा जयपुर, तीसरा मल्लपुरम और चौथा है श्रीनगर। मैसूर, जयपुर, मल्लपुरम या फिर श्रीनगर। और ऑप्शंस हैं आपके पास में एक और तीन, यानी कि मैसूर, मल्लपुरम। ऑप्शन बी है आपके पास में दो और चार, यानी कि जयपुर, श्रीनगर। ऑप्शन सी है आपके पास में वन टू फोर, यानी कि मैसूर, जयपुर, श्रीनगर। और ऑप्शन डी है ऑल ऑफ द अबव या फिर उपरोक्त में से सभी। जवाब देंगे आप लोग इसका। World craft city by World Craft Council. तो यहाँ पर आप लोगों के लिए ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा आप लोगों का आंसर, यानी कि ऑल ऑफ द अबव, सभी के सभी, उपरोक्त सभी को क्या किया गया है? विश्व शिल्प परिषद द्वारा विश्व शिल्प शहर के रूप में पहचाना गया है। और हाल ही में पिछले हफ्ते किसे पहचाना गया है? श्रीनगर को ये दर्जा दिया गया है और श्रीनगर चौथा ऐसा जगह बन गया है जिसे ये दर्जा दिया गया है। हाल ही में जारी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तैयारी सूचकांक में भारत का रैंक क्या है? What is the rank of India in recently released artificial intelligence preparedness index? बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, बहुत महत्वपूर्ण सवाल है। बहत्तर, एक सौ बहत्तर, बयानबे, एक सौ बयानबे। भारत का रैंक क्या है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स में, यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की तैयारी सूचकांक में भारत का रैंक क्या रहा है? बहत्तर, एक सौ बहत्तर, बयानबे या एक सौ बयानबे। तो यहाँ पर आप लोगों के लिए ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आंसर, यानी कि बहत्तरवा, सेवेंटी सेकेंड रैंक है इंडिया का आर्टिफिशियल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स में। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। Artificial intelligence preparedness index is released by, किसके द्वारा जारी किया गया है? कौन सा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस तैयारी सूचकांक? ऑप्शन ए है वर्ल्ड बैंक, ऑप्शन बी है international monetary fund, option C है यूनाइटेड नेशंस, या फिर ऑप्शन डी है centre for science and technology Nairobi Kenya.
विश्व बैंक, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, संयुक्त राष्ट्र या फिर विज्ञान और प्रौद्योगिकी केंद्र नैरोबी, केन्या। किसने हाल ही में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स को जारी किया है और दुनिया के विभिन्न देशों को उनके तत्परता पर क्या किया है, रैंक दिया है कि वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए कितने तैयार हैं? वर्ल्ड बैंक, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, संयुक्त राष्ट्र या फिर centre for science and technology Nairobi. यहां पर आप लोगों के लिए जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जिसे हम बोलते हैं क्या, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष वो संस्थान है जिसने क्या किया है, ये इंडेक्स रिलीज किया है। Artificial intelligence preparedness index is based on how many indicators. कृत्रिम बुद्धिमत्ता तैयारी सूचकांक कितने संकेतकों पर आधारित है, मतलब कितने कैटेगरीज में बेस करके इसने क्या किया है, इवैल्यूएट किया है पूरी दुनिया के देशों को, ये आप लोगों को बताना है। ऑप्शन नंबर ए दो, ऑप्शन नंबर बी सी तीन, ऑप्शन नंबर सी चार, ऑप्शन नंबर डी पांच। दो तीन चार पांच। तो यहां पर आप लोगों के लिए ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी चार। चार कैटेगरीज में या फिर चार इंडिकेटर्स में क्या किया गया है, ये जो इंडेक्स है इसे बेस किया गया है। अगला देखते हैं, which country topped the artificial intelligence preparedness index. हमने देखा भारत का रैंक क्या है, बहत्तरवां है, सेवेंटी सेकेंड। तो इसमें फर्स्ट कौन सी कंट्री आई है जब सबसे ज्यादा प्रिपेयर्ड है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए? Malaysia, Iceland, Thailand, Singapore. Malaysia, Iceland, Thailand, Singapore. Option number D Singapore है क्या सबसे ज्यादा प्रिपेयर्ड किसके लिए? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए। ठीक है, चलिए, International Olympics Day is celebrated every year on, हर साल अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस किस दिन मनाया जाता है? 21 जून, 22 जून, 23 जून या फिर 24 जून? 21 जून, 22 जून, 23 जून या फिर 24 जून। तो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस प्रतिवर्ष 21 जून, 22 जून, 23 जून या फिर 24 जून कब मनाया जाता है?
ये मनाया जाता है आपका 22 जून को प्रतिवर्ष। और यहां पर खत्म होते हैं हमारे आज के एमसीक्यूज। अगले हफ्ते हम आप सभी के सामने फिर से उपस्थित होंगे। छत्तीसगढ़ current affairs उनके एमसीक्यूज, राष्ट्रीय अंतरराष्ट्रीय current affairs उनके एमसीक्यूज, ये सभी लेकर के हम फिर से आप लोगों के सामने उपस्थित होंगे। तब तक हमारे चैनल पे बने रहें, वीडियोस को लाइक करें, बेल आइकन को प्रेस करें। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO.